करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में silver के ऊपर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। आज के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो चार परसेंट की जबरदस्त गिरावट आज के ट्रेडिंग सेशन में डॉलर इंडेक्स के ऊपर देखने को मिल रहा है। सबसे पहले यहाँ पे डॉलर इंडेक्स के ऊपर एनालिसिस करूंगा, उसके बाद mcx यहाँ पे silver मेगा के ऊपर एनालिसिस करूंगा। फर्स्ट टाइम विजिट करो, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, कोई भी चार्जेस नहीं है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रही बात आपको बैंक निफ्टी के ऑप्शंस के भी लेवल चाहिए तो बैंक निफ्टी ऑप्शंस के भी लेवल्स में one of the best analysis एकदम नेक्स्ट टेलीग्राम चैनल्स पे प्रोवाइड कराता हूँ, उसका भी लिंक आपको मैं यहाँ पे जो फर्स्ट mcx टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको सेकंड चैनल का लिंक मिल जाएगा। इसलिए आपको mcx का जो लिंक दूंगा उसके ऊपर आपको टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना चाहिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगेन आपको कोई भी क्वेरी है तो nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर लीजिए, जरूर आपका यहाँ पे सपोर्ट टीम मेरा हेल्प करेगा। आपको यहाँ पे कोई भी आपको डाउट है तो वो भी आप क्लियर कर सकते हो, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने में कोई भी इशू आ रहा है तो वो भी आप यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो, मेरा टीम आपको जरूर हेल्प करेगा। रही बात यहाँ पे डॉलर में ट्रेडिंग करते हुए 22.50 के आसपास अभी लाइव ट्रेडिंग हो रहा है। काफ़ी दिन से ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि आपको इस रेंज के अंदर कुछ भी नहीं करना चाहिए डॉलर के ऊपर। जो रेंज है अपसाइड का वो 24.50 के आसपास निकल के आ रहा था, इसके ऊपर आपको जब तक सस्टेन नहीं करता तब तक आपको बाई की पोजीशन नहीं बनाना चाहिए था। और यहाँ पे 22.50 के नीचे मार्केट सस्टेन नहीं करता है तब तक आपको सेल की भी पोजीशन नहीं बनानी है। ये ऑलरेडी काफ़ी वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ, क्योंकि यहाँ से देख लीजिए 18 डॉलर के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा था, वहाँ से ज़बरदस्त रैली आपको डॉलर में ट्रेड करते हुए आपको देखने को मिला था। उसके बाद एक रेंज के अंदर आपको ट्रेडिंग करते हुए देखने को मिला था। अगेन ये रेंज ब्रेकआउट करता है तो आपको बोला था कि मैंने 26 से लेकर 27 डॉलर तक आपको जाते हुए देखने को मिलेगा, लेकिन ये रेंज अभी ब्रेक हुआ नहीं है। इस रेंज के पास गया था लेकिन सस्टेन नहीं किया और उसके बाद सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ से सेल की पोजीशन आज तो वेट कर लीजिए, आज थोड़ा सा कंफर्मेशन मिलने दीजिए, लेकिन कल यहाँ पे 22.50 के नीचे मार्केट सस्टेन करता है तो बिल्कुल आप यहाँ पे सेल की पोजीशन बना सकते हो। अपसाइड के जो स्टॉप लॉस रहेंगे वो 24.50 का स्टॉप लॉस रहेगा और नीचे साइड के जो टारगेट रहेंगे यहाँ पे आने वाले दिनों में जो नीचे का साइड का टारगेट रहेगा वो 21 डॉलर तक रहेगा। तो 21 डॉलर तक के लिए पोजीशन आप डॉलर इंडेक्स में पोजीशन होल्ड कर सकते हो, बिल्कुल यहाँ पे सेल की पोजीशन बना सकते हो 22.50 के नीचे। और यहाँ पे ध्यान रखें जो बाई साइड बैठे हुए तो उनको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि यहाँ पे 22.50 के नीचे मार्केट सस्टेन करता है तो पोजीशन आप एग्जिट कर सकते हो। और यहाँ पे कोई भी फ्रेश की बाई की पोजीशन नहीं है, फ्रेश बिल्कुल सलाह नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से 18 डॉलर से यहाँ पे ट्रेडिंग स्टार्ट हुआ तो लगभग लगभग 30 से लेके 35% तक भी रिटर्न ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके। और अभी यहाँ पे देखोगे तो आपको आने वाले दिनों में थोड़ी सी गिरावट जरूर मिल सकती है। अभी बात करेंगे यहाँ पे इंडियन मार्केट की, तो इंडियन मार्केट में भी आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है।
तो अभी बात करेंगे यहाँ पे mcx मार्केट के ऊपर silver मेगा के ऊपर एनालिसिस करेंगे। silver मेगा के ऊपर देखोगे तो लगभग लगभग बावन हज़ार के आसपास ट्रेड कर रहा था, वहाँ से आपको बाइंग देखने को मिल रही है, नॉन स्टॉप बाइंग देखने को मिल रही है। परसेंटेज की बात करेंगे बाइंग में तो लगभग लगभग यहाँ पे देख लीजिए ऑलमोस्ट जो हाई लगा है वो बहत्तर हज़ार पाँच सौ के आसपास लगा है। चालीस परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी silver में कंप्लीट हो चुका है और चालीस परसेंट कोई कम रिटर्न नहीं होता, ये एक इंडेक्स आपको चालीस परसेंट रिटर्न दे रहा है। तो सोच लीजिए, मान के चलो आप एक बॉटम से एक लाख की ही बाइंग कर लेते हो, आपको एक लाख के ऊपर चालीस हज़ार का प्रॉफिट होता और दस लाख की बाइंग कर लेते हो तो आपको चार लाख के आसपास प्रॉफिट हो जाता। तो इतना तो प्रॉफिट नहीं लेते, लेकिन तीस परसेंट की भी रैली आप एक्सपेक्टेड करते तो तभी भी आपको दस लाख के ऊपर तीन लाख का प्रॉफिट हो जाता और एक सुअर शॉट यहाँ पे आपको प्रॉफिट हो जाता है। एक इंडेक्स के ऊपर इतना सफिशिएंट प्रॉफिट होता है, तीस परसेंट कोई कम नहीं होता है। ऑलरेडी यहाँ पे बता चुका हूँ कि सत्तर हज़ार के ऊपर बाई की पोजीशन बना सकते हो, यह ऑलरेडी काफ़ी वीडियो में बता चुका था मैंने और बोला था कि यहाँ पे सत्तर हज़ार के ऊपर मार्केट सस्टेन करते हैं तो आने वाले दिनों में पचहत्तर हज़ार तक भी आने वाले दिनों में जाते हुए मिलेगा। और जो स्टॉप लॉस का लेवल दिया था मैंने सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड के आसपास स्टॉप लॉस बोला था। तो अभी भी आप बाई के ऊपर बैठे होंगे तो यहाँ पे अपनी पोजीशन आप हल्की कर सकते हो। इन द के छोटा मोटा आपको स्टॉप लॉस हो रहा है, छोटा छोटा लॉस हो रहा है तो लॉस बुक करके आप एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे एक हैमर बन रहा है और यहाँ पे जिस तरीके से ऊपर जाने के बाद सेलिंग प्रेशर आ रहा है और एक बियरिश कैंडल बन रहा है, तो इसकी वजह से आने वाले दिनों में मुझे नहीं लगता कि यहाँ से आने वाले दिनों में एक बाइंग बन सकती है, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे आज सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है तो लगभग लगभग तीन परसेंट के आसपास ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। और कल यहाँ पे बाइंग देखने के बाद जिस तरीके से सेलिंग मिल रहा है तो एक बड़ा संकेत दिख रहा है कि आने वाले दिनों में बहुत गिरावट आ सकती है। लेकिन ध्यान रखिए अभी सपोर्ट ब्रेक नहीं हुआ, सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड का लेवल ब्रेक नहीं हुआ। इंदा के साथ बाई के ऊपर भी बैठे होंगे तो अभी भी आप सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड के स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन आप बाई साइड होल्ड कर सकते हो। और इसके नीचे मार्केट सस्टेन करता है, डेली कैंडल इसके नीचे क्लोज होता है तो अपनी पोजीशन आप एग्जिट कर लेना और यहाँ से आप नीचे की तरफ आप सेल की पोजीशन बना के तिरसठ हज़ार तक के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में silver के ऊपर। फ्रेश बिल्कुल बाई की सलाह बिल्कुल नहीं है, आपको सेल की सलाह बिल्कुल यहाँ पे सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड के नीचे सेल की पोजीशन आप बना सकते हो और नीचे साइड के लिए तिरसठ हज़ार के लिए टारगेट पोजीशन होल्ड कर सकते हो। और यहाँ पे जो अप साइड का स्टॉप लॉस रहेगा वो सत्तर हज़ार का रहेगा, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे मार्केट के अंदर कम से कम दो तीन हज़ार पॉइंट का तो नॉर्मल है मूवमेंट, तो कम से कम आपको तीन हज़ार पॉइंट का तो स्टॉप लॉस तो बनता ही है होल्डिंग बेस, तो तीन हज़ार पॉइंट का टारगेट भी आपको नीचे साइड मिलेगा। तो वन इस टू वन को रेशियो फॉलो करते हुए आप होल्डिंग बेस पोजीशन आप यहाँ पे बना सकते हो। रही बात यहाँ पे ऑलरेडी बाय पे बैठे होंगे तो पोजीशन आप एग्जिट कर लीजिए, और आप यहाँ पे किसी ने टॉप पे जाके सेल की पोजीशन बनाई होगी तो आप सेल की पोजीशन पे कंटिन्यू बने रह सकते हो। यहाँ पे अगेन ये सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड का लेवल ब्रेक करेगा तो अगेन आपको तिरसठ हज़ार तक भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। लेकिन ध्यान में रखिए जिस तरीके से यहाँ पे डॉलर में आपको ब्रेकआउट देखने को मिला, उस तरीके से अभी यहाँ पे एमसीएक्स मार्केट में ब्रेकडाउन नहीं हुआ। यहाँ पे ये स्ट्रांग सपोर्ट है, अभी भी जिस तरीके से इस रेंज के अंदर ट्रेडिंग कर रहा था वही अभी सिनेरियो देखने को मिल रहा है। ये बहुत ही स्ट्रांग क्रूशियल सपोर्ट है 66,500 का। ये जब तक लो ब्रेक नहीं करेगा तब तक हम इसको डाउन ट्रेंड बोलेंगे नहीं, इसको हम अप ट्रेंड ही बोला जाएगा। जब इसका डाउन ट्रेंड कब स्टार्ट होगा? जब ये 66,500 के नीचे मार्केट डेली कैंडल के बेस के ऊपर क्लोज देता है तभी इसका ओवरऑल ट्रेंड आपको डाउन ट्रेंड बोला जाएगा। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में silver के ऊपर। जो भी एनालिसिस किया ये मेरा सेल्फ एनालिसिस है, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हूँ। जो एनालिसिस करूँगा वो 100% सही रहेगा। आप अपना सेल्फ एनालिसिस करिए तब खुद का ट्रेड लीजिए। और रही बात यहाँ से जिस तरीके से सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि इसका ओवरऑल ट्रेंड चेंज हुआ, तो ध्यान में रखना है ओवरऑल ट्रेंड चेंज होगा जब 66,500 का लेवल जब ब्रेक डाउन होगा तभी इसका ओवरऑल ट्रेंड चेंज हो जाएगा। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में। तो जो भी ट्रेड लेते हो तो थोड़ा संभाल के ट्रेड लीजिए और थोड़ा सा कम क्वांटिटी में ट्रेड लीजिए। जब कंफर्मेशन मिलेगा तब अपनी क्वांटिटी भी आप बढ़ा सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।